नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
डायरेक्टर धर्मेश दर्शन ने हाँ मैंने भी प्यार किया में अभिषेक बच्चन और करिश्मा कपूर के साथ काम करने के बारे में बात की। डायरेक्टर ने बताया कि इस फिल्म की शूटिंग के दौरान दोनों का ब्रेकअप हो गया था। उन्होंने ये भी बताया कि अमिताभ बच्चन ने फिल्म को लेकर निगेटिव कमेंट किया था। वहीं जया बच्चन को फिल्म बहुत पसंद आई थी। एक इंटरव्यू में धर्मेश ने बताया कि फिल्म हाँ मैंने भी प्यार किया एकमात्र ऐसी फिल्म है जिसमें पहली बार अभिषेक और करिश्मा ने साथ में काम किया था। जब फिल्म में दोनों की कास्टिंग की गई थी तब दोनों रिलेशनशिप में थे, मगर शूटिंग के दौरान दोनों का रिश्ता खत्म हो गया था। इस कारण करिश्मा बहुत परेशान रहती थी। डायरेक्टर ने बताया, इससे पहले मैंने राजा हिंदुस्तानी में करिश्मा के साथ काम किया था। उस फिल्म की शूटिंग के दौरान वो बहुत खुश रहा करती थी, काम पर पूरा फोकस रहता था, मगर पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से वो हाँ मैंने भी प्यार किया कि शूटिंग के वक्त खोई खोई सी रहती थी। मैं कोई साइकियाट्रिस्ट नहीं था कि दोनों के बीच सुलह कराऊं। हाँ, मैंने दोनों का वर्जन जरूर सुन लेता था। डायरेक्टर धर्मेश ने आगे बताया कि अमिताभ बच्चन ने फिल्म की स्टोरी लाइन को पुराना बताया था। वहीं दूसरी तरफ जया बच्चन को ये फिल्म बहुत पसंद आई थी। करिश्मा कपूर और अभिषेक की लव स्टोरी तब की है जब एक्टर ने फिल्मों में डेब्यू तक नहीं किया था। दोनों की नजदीकियां अमिताभ बच्चन की बेटी श्वेता की शादी के दौरान बढ़ी थी। दोनों ने साल 2002 में सगाई कर ली। सगाई के बाद एक फंक्शन के दौरान जया बच्चन ने मीडिया के सामने करिश्मा कपूर को अपनी बहू के रूप में मिलवाया था। लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि जया खुद ही ये रिश्ता टूटने का कारण बनी थी। सगाई के कुछ महीनों बाद ही करिश्मा और अभिषेक शादी करने वाले थे, लेकिन इसी बीच जया बच्चन ने एक शर्त रख दी। जया की शर्त थी कि उनकी बहू शादी के बाद फिल्मों में काम नहीं करेगी, लेकिन करिश्मा और उनकी मां बबीता को ये मंजूर नहीं था। यही कारण था कि सगाई के बावजूद दोनों का रिश्ता टूट गया।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।